Hello my beautiful audience, welcome back to my YouTube channel. Guys आज मैं आप लोगों के लिए लेकर आई हूँ रिव्यू एक और न्यू प्रोडक्ट का, जो कि है forest essentials का डेलिकेट facial cleanser. और गाइस आप लोग देख सकते हैं इसके अंदर कि इसके इंग्रेडिएंट्स में मेन है मशोबरा, honey, lemon and rose water. और टेन एम एल का ये प्रोडक्ट है, नाइन्टी फाइव रुपीज़ का है। एंड then मैं आप लोगों को क्लियर कर देती हूँ कि smutten के ट्रायल प्रोडक्ट्स में मैंने इसको मंगवाया था, अनबॉक्सिंग का वीडियो भी किया था, आप नहीं देखा हो तो जाके देख लेना। और फिर ये भी बोला था कि रिव्यू अलग अलग करके बताऊंगी, तो सबसे पहले देख लीजिए शेल्फ लाइफ इसके अंदर ये दो साल की है, सेवन ट्वेंटी टू से लेके सिक्स ट्वेंटी फोर तक। देन ये लोग लिखते हैं कि ये पूरा ऑथेंटिक आयुर्वेदिक फॉर्मुलेशन है। फिर ये डायरेक्शन फॉर यूज़ भी बताते हैं कि take a few drops and massage gently on wet face and neck with finger tips, rinse with water, pat dry. Then के इंग्रेडिएंट्स ये लोग लिखते हैं aqua rose flower extract, kumud flower extract, nag kesar seed extract, honey, anant mool root extract, durva extract, lemon extract, glycerine, glycerine, royal jelly extract, bee pollen extract and vitamin E, certified organic ये लिखते हैं। तो इंग्रेडिएंट्स तो काफ़ी ज़्यादा अच्छे हैं, मुझे बहुत ज़्यादा ही पसंद आया ये वाला। तो फिर कॉशन ये लिखते हैं some people may be allergic to natural ingredients, हाँ हो सकता है, डिसकंटिन्यू if irritation occurs, ये तो ऑब्वियसली। देन ये बैच नंबर एंड ऑल ये सब आ गया, मैन्युफैक्चर्ड बाय आ गया, देन ये जो made in India and all ये सब लोगों का आ गया। अब बात कर लेते हैं गाइस की मेन रिव्यू जो करना चाहिए कि किस टाइप का मेरे को लगा यूज़ करने पे। तो गाइस मैंने इसको तीन चार बारी यूज़ कर लिया और ये ज़्यादा बारी चलने वाला भी नहीं है। और हाँ, मैं इसको शायद न्यू पैकेजिंग भी ऑर्डर करूँगी। तो सबसे पहले देखिए कि वेस्ट हो जाएगा, पर मैं आप लोगों को दिखा देती हूँ। देखिए इतना लिक्विड ही इसका, रुकिए रुकिए एक बार इसको मैं एक्चुअली क्या है ये बहुत ज़्यादा प्रोडक्ट फॉल हो जाएगा। ये देखिए इतना ज़्यादा इसका लिक्विड ही इसका कंसिस्टेंसी है, देखिए ओवर बहुत ज़्यादा लिक्विड ही कंसिस्टेंसी है, ठीक है, भयंकर प्रोडक्ट अपने आप बहुत ज़्यादा निकल आएगा इस ट्यूब वाले पैकेजिंग में, तो बहुत ही ज़्यादा है, जितना चाहिएगा उससे ज़्यादा आ जाएगा। देन सेकंड चीज़ मैं आपको बताती हूँ, जैसे ही आप इसको ओपन करेंगे इसका स्मेल, स्मेल आपको ऐसे लगेगा आप खाटू श्याम जी के मंदिर में आ गए, इतना ज़्यादा रोज़ वाला इत्तर वाला फील है, बहुत भयंकर वाला रोज़ वाला इत्तर वाला फील है, एकदम मतलब पंजंट तीखी स्मेल है, बहुत लाइट स्मेल इसकी बिल्कुल भी नहीं है। इनफैक्ट आप जब पूरा फेस वॉश कर चुके होंगे तो भी दस से पंद्रह मिनट आपके फेस पे ये वाली स्मेल रहेगी। देन इसके बाद में मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि आप जब इसका फेस वॉश कर चुके होंगे तो मॉइस्चराइज ये स्किन को अच्छा करेगा, बिल्कुल भी ड्राई नहीं करेगा, थोड़ा प्रोडक्ट ज़्यादा लगेगा, कम में आप काम चला सकते हो। अगर ड्राई स्किन है तो बहुत ईजीली, ऑयली स्किन में हल्का सा ज़्यादा लगेगा, बट बहुत ही अच्छे से ये जो है ना आपके फेस को मॉइस्चराइज भी कर देगा। मतलब ऐसे नहीं लगेगा आपको कि ये मॉइस्चराइज नहीं किया, ड्राई बिल्कुल भी नहीं करेगा। देन इसके बाद में मैं आप लोगों को बता देती हूँ कि ये प्रोडक्ट बस खाली ज़्यादा यूज़ करना पड़ रहा है, थोड़ा सा इसका जो कॉस्ट है ना मुझे कम अच्छा लगा कि भाई सिर्फ टेन एम एल का पैकेजिंग आ रहा है इसके अंदर।
और वो भी नाइन्टी फाइव रुपीज़ में। तो गाइज़ आप इमेजिन करो हंड्रेड एम एल का आप लेने जाओगे तो नाइन फिफ्टी रुपीज़ ये बहुत ज़्यादा होता है। मतलब नौ हज़ार पाँच सौ रुपये का तो एक किलो मिलेगा। भाई इतना ज़्यादा क्या है, इतने में तो आप केसर वेसर ये सब खुद भी आप ला के ऐसे घर में ऐसे लगता है इन्हीं से लगा लो ना। तो चलिए कॉस्ट का तो अपन लोग कुछ नहीं कर सकते, फाइनली अपन को बहुत सहूलियत देते हैं कि डायरेक्ट अपने लिए बना के देते तो ऑब्वियसली इस चीज़ का पैसा तो लगेगा। बट स्टिल मैं आप लोगों को बोलती हूँ, इसका एक और सेकेंड ड्रॉबैक जो मुझे लगा ना वो ये है कि इसका शेल्फ लाइफ गाइज सिर्फ दो साल है। मतलब एटलीस्ट कि मान लो आप बड़ा पैकेजिंग खरीद रहे हो, बीच में नहीं यूज़ हो पा रहा कुछ, कि भाई आप तीन चार प्रोडक्ट यूज़ करना चाह रहे हो, तो कम से कम नेचुरल प्रोडक्ट और natural ingredients है तो एटलीस्ट इतना तो बेनिफिट मिलना चाहिए ना कि पाँच साल तक की एक्सपायरी ये लोग दे सकते हैं, जब इतना ही फॉर्मुलेशन ये लोग अपना अच्छा बना रहे हैं। तो चलिए, और दूसरी चीज़ देखिएगा smutten का मेरे को अब एक चीज़ समझ में आई कि ट्रायल पॉइंट्स में ना जो भी है मतलब बिल्कुल एक्सपायर होने वाले प्रोडक्ट्स हो ना वो देंगे। जैसे कि मैंने फैब में ऑर्डर किया और आप देखिए बाईस का मेरे को प्रोडक्ट दिया है, सिक्स को मतलब जून में ये एक्सपायर हो जाएगा, तो मतलब तीन चार महीने का ही प्रोडक्ट का मिलता है, मतलब ये एक्सपायर होने वाला था, वैसे भी उन लोगों के लिए वेस्ट था तो ट्रायल पॉइंट्स में डाल देते हैं। बट चलिए कोई बात नहीं, हमारे लिए तो वैसे भी ये फ़ायदा ही है। जैसे पूरा ओवरऑल हम एग्रीगेट निकालते हैं तो तीस पैंतीस रुपये में हमको एक प्रोडक्ट मिल जाता है। हालांकि ये smutten की स्ट्रेटेजी है, बट मार्केटिंग स्ट्रेटेजी चलिए उनकी जो भी है अच्छी, उनके लिए अच्छी है, अपने लिए भाई वैसे देखा तो अच्छी भी और बुरी भी है, दोनों तरीके से है कि भाई एक तो प्रोडक्ट मिल जाता है, चलिए कोई बात नहीं तीन चार महीने में यूज़ कर डालो, और अदरवाइज़ नहीं भी कर पाओ तो देखो और तो फिर वो लोग क्या करेंगे, ऐसा न्यू प्रोडक्ट तो भाई फिर उनका भी नुकसान होता है। चलिए कोई बात नहीं, इसको साइड में रखते हैं। मैं आपको बता देती हूँ कि मेरे को ओवरऑल ये प्रोडक्ट कैसा लगा। तो मैं इसको रेट करूँगी, देखो कॉस्ट वॉस्ट इन सब का हटा के सेवन बाय टेन में करूँगी। कॉस्ट का बिल्कुल मैंने काटा है, थोड़ा कंसिस्टेंसी हल्की सी थोड़ी ठीक होनी चाहिए जिससे कि क्या है अपने हिसाब से प्रोडक्ट निकाल सकें। और अब ये मेरे हिसाब से तो मैंने पूरा अच्छे से रिव्यू कर दिया है गाइज, और अगर आप लोगों को और भी कोई क्वेरी हो तो do let me know in the comment section guys. और अगर आप लोगों को मेरे वीडियोस पसंद आते हैं तो please like share and subscribe to my YouTube channel. Thanks for watching, have a nice day.